Hello students, welcome back on my channel. Today we will discuss on about the topic of how to score 90 plus marks in physics. आज हम सीखेंगे कि हमारी अप्रोच physics सब्जेक्ट में कैसी होनी चाहिए जिससे हम physics में 90 प्लस मार्क्स और उससे भी ज़्यादा मार्क्स को अचीव कर सकें। Today I will share few tips, strategy और discuss on about the smart work to gain good marks in physics. If you want to score good marks in physics, then please listen the video till the end and like, share and subscribe my channel. So going to our topic, first मैं आपको physics के सिलेबस से थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ। physics के पास हमारे पास दो पार्ट है, class12physics के दो पार्ट है हमारे पास। class12physics फर्स्ट पार्ट में 8 चैप्टर है और सेकंड पार्ट में 7 चैप्टर है। आपके पास टाइम कितना है, सपोज कर लीजिए आपके पास 6 मंथ्स है। दोनों बुक को थ्री थ्री मंथ में डिवाइड कर दीजिए, 3 मंथ फर्स्ट पार्ट के लिए और 3 मंथ सेकंड पार्ट के लिए। इन 3 मंथ में आपको अपना फर्स्ट पार्ट अच्छी तरह कंप्लीट करना होगा और नेक्स्ट 3 मंथ्स में आपको अपना सेकंड पार्ट अच्छी तरह कंप्लीट करना होगा। अब आपको पढ़ना कैसे है जिससे कि आपको सब याद रहे, आप रिवीजन करते रहे, भूले नहीं, और जब एग्जाम टाइम आए उस टाइम पर आपको लो कॉन्फिडेंस की प्रॉब्लम ना हो। आपको पढ़ना ऐसे होगा, सबसे पहले आप एनसीईआरटी को देखिए। जब आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं, कुछ स्टूडेंट्स को एनसीईआरटी की लैंग्वेज समझने में प्रॉब्लम आती होगी। मैं समझ सकती हूँ कि आपको एनसीईआरटी की लैंग्वेज थोड़ी हार्ड लगती होगी, उस टाइम पर हमें भी लगती थी। इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन हो सकता है कि आप क्या करें, जैसे आप स्कूल में चैप्टर पढ़ते हैं या कोई अच्छा टीचर आपको पढ़ा रहा है या आप ट्यूशन्स ले रहे हैं या कुछ स्टूडेंट यूट्यूब से ऑनलाइन पढ़ते हैं, आप किसी टीचर की वीडियो देख रहे हैं या आप मेरी भी वीडियो देख रहे हैं, तो पहले आप उनसे चैप्टर को अच्छी तरह समझ लीजिए उन वीडियो से। उसके बाद आप अपनी एनसीईआरटी को रीड आउट कीजिए। एनसीईआरटी को रीड आउट कैसे करना है, एनसीईआरटी को अच्छी तरह पढ़ना है और उसमें आपको पेंसिल से हाईलाइट कर लेना है जो आपके इम्पोर्टेंट पार्ट था। नेक्स्ट टाइम जब आप रीड आउट करें तो आप उस इम्पोर्टेंट पार्ट को रीड आउट करें, फिर आप उसमें से हाईलाइटर से हाईलाइट कर लीजिए जो उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट था और अपने क्वेश्चंस लगाए। फिर आप एनसीईआरटी के क्वेश्चन सोल्व करें। सबसे पहले सोल्ड क्वेश्चन सोल्व करें एनसीईआरटी के, जो कि चैप्टर के बीच में दिए हुए होते हैं एनसीईआरटी के solve questions, and then go to the NCERT exercise. उसके बाद आप एनसीईआरटी के एक्सरसाइज को सोल्व करें।
जब आपके सोल्व क्वेश्चन हो जाए और एनसीईआरटी की एक्सरसाइज हो जाए, उसके बाद आप कुछ अदर क्वेश्चंस को पिकअप कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि आप एनसीईआरटी physics से अलग कौन सी अच्छी बुक है जिसको आप physics के लिए प्रीफर कर सकते हैं, वह है एस एल अरोरा। physics की एस एल अरोरा एक बेस्ट बुक है। इसमें आपको एनसीईआरटी की नोट्स भी मिल जाएंगे और आपको इसमें एनसीईआरटी से अलग और भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस मिल जाएंगे। अगर आप नीट की, जेई की और किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही है तो उन एग्जाम्स के भी PYQ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको उस बुक में मिल जाएगी। This is the best book for physics. But NCERT, NCERT जो है हमारी स्टैंडर्ड बुक है। आपको सबसे पहले एनसीईआरटी को कंप्लीट करना होगा, then you go to the S L Arora. एक चैप्टर ऐसे कंप्लीट करने के बाद आप सेकंड चैप्टर की तरफ जाए। सेकंड चैप्टर में भी सेम वही अप्रोच रहेगा हमारा। पहले आप जिस भी टीचर से समझ रहे हैं चैप्टर को, उनसे चैप्टर को क्लियर कर लीजिए। उसके बाद आप एनसीईआरटी को रीड आउट कीजिए टू टू थ्री टाइम्स, वन या टू टाइम्स भी ठीक रहेगा। उसके बाद आप सोल्व क्वेश्चंस को कीजिए एंड then NCERT exercise questions. इतना सब करने के बाद जब आपके दो या तीन चैप्टर हो जाए, उसके बाद आप अपना रिवीजन कीजिए, पिछले चैप्टर्स का रिवीजन। रिवीजन सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपने पूरे चैप्टर, पूरी बुक, दोनों पार्ट अच्छी तरह कवर कर लिए लेकिन रिवीजन नहीं किया तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा। इस वजह से रिवीजन ना करने की वजह से आपका कॉन्फिडेंस लो रहता है एग्जाम टाइम में। तो अगर आपको अपना कॉन्फिडेंस हाई करना है, आपको रिवीजन करते, करते रहना चाहिए। एग्जाम टाइम से पहले आपको बहुत बहुत टाइम्स, जैसे दस पंद्रह बार रिवीजन करना होगा। आप अपने एनसीईआरटी के एक्सरसाइज क्वेश्चंस को वीकली, दैट मीन्स वीकेंड को आप अपने सारे क्वेश्चंस को रिवाइज करते रहिए। जो आपने नोट्स बनाए होंगे उनको रिवाइज करते रहिए और अपने टेस्ट, टेस्ट देते रहिए। स्कूल टेस्ट होते हैं या आप किसी ट्यूशन को ले रही है वहाँ पर टेस्ट होते हैं, अपने टेस्ट में अच्छे मार्क्स को गेन कीजिए। टेस्ट से आपको पता चलेगा कि आप कितना स्कोर कर सकते हैं। इतना सब हो जाने के बाद जब आपका एग्जाम टाइम आता है, एग्जाम टाइम पर आपको क्या करना होगा, उस टाइम आप क्या कर सकते हैं, एग्जाम से फिफ्टीन डेज पहले आपका सारा रिवीजन कंप्लीट हो जाना चाहिए, आपकी पूरी बुक अच्छी तरह कवर हो जानी चाहिए। आप डेली एक PYQ previous year question paper को डाउनलोड करेंगे आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उसकी फ़ोटोकॉपी निकलवा सकते हैं और आप थ्री आवर बैठकर उसको अच्छी तरह सोल्व करेंगे। तब आप देखेंगे कि आपके उसके बाद जब आप सॉल्यूशन से मैच करेंगे तो आपको देखना होगा कि आप कितने मार्क्स गेन कर पा रहे हैं। जितने मार्क्स आप गेन कर पा रहे होंगे डेफिनेटली इतने ही मार्क्स आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे। मोस्ट ऑफ दी पेपर्स में आपके जितने एग्जाम होंगे उनका जो एवरेज होगा आप इतने ही मार्क्स गेन कर पाएंगे, क्योंकि ये आपकी प्रिपरेशन को शो कर रहा है कि आपने कितना प्रिपेयर किया है। लेकिन अगर आपका उस टाइम पर स्कोर कम है तो आप अपने स्कोर को बढ़ा सकते हैं। आप देखिए कि आपसे किस टॉपिक के क्वेश्चंस नहीं हो पा रहे हैं, आप उनको अच्छी तरह प्रिपेयर कीजिए। आप, अगर आपकी थ्योरी अच्छी नहीं है, थ्योरी को लर्न कीजिए। अगर आपके क्वेश्चन सॉल्विंग प्रॉब्लम स्किल्स अच्छे नहीं हैं तो आप उसको ठीक कर सकते हैं इन फिफ्टीन डेज में। आपके पास टाइम होगा कि आप अपने वीक पॉइंट्स को देख सके और उन पर वर्क कर सके। एग्जाम से दो या तीन दिन पहले आप अपना अच्छी तरह रिवीजन स्टार्ट कर दें, जिससे कि एग्जाम टाइम में आपके पास ज़्यादा प्रेशर ना हो और आपका कॉन्फिडेंस लो न रहे। आई होप्स आपको ये टिप्स और स्ट्रेटजी समझ आई होगी। आपको स्मार्ट वर्क कैसे करना है। अगर आप एनसीईआरटी नहीं पढ़ पा रहे हैं तो पहले अपने टीचर से समझ लीजिए, देन गो टू एनसीईआरटी, और आपको क्वेश्चंस करने ही होंगे। बिना क्वेश्चंस किए आप physics में 90 प्लस मार्क्स स्कोर नहीं कर सकते। अभी मैं आपको एक स्टोरी बता रही हूँ। जब मैंने ट्वेल्थ physics एग्जाम दिया था तब क्या हुआ था, टीचर्स ने बोला था कि इस, इस ईयर डेरिवेशंस आने के चांसेस ज़्यादा है, मतलब most of the questions derivations पर ही होंगे, numericals कम आएंगे। सभी स्टूडेंट्स ने डेरिवेशंस तैयार किया था, लेकिन जब एग्जाम आया, exam was totally different because derivation only two और one derivations will come into the exam. केवल एक या दो ही डेरिवेशन एग्जाम में आए थे, बाकी सब numericals थे। दैट मीन्स अगर आपको टीचर्स कह रहे हैं कि डेरिवेशंस आएंगे या numericals आएंगे, तो प्लीज़ आप डेरिवेशंस भी कीजिए और numericals भी, सब कुछ तैयार करना होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं कि वे थ्योरी पार्ट को छोड़कर डायरेक्ट numericals पर चले जाते हैं, इससे उनके numericals तो सोल्व हो जाते हैं, लेकिन ये एक गलत प्रोसीजर है। अगर आपको थ्योरी नहीं पता, अगर आपको उस न्यूमेरिक, उस फॉर्मूले के पीछे का जो थ्योरी है उसको नहीं समझ पाए, तो आपके numericals, कुछ numericals हो सकते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो प्लीज़ आप अपनी एनसीईआरटी को अच्छी तरह रीड कीजिए। एनसीईआरटी एक स्टैंडर्ड बुक है, most of the paper NCERT से ही आता है, मोस्ट ऑफ द डेरिवेशंस एनसीईआरटी से ही आते हैं। लेकिन अगर आपको एनसीईआरटी की लैंग्वेज हार्ड लगती है तो आप उसी टॉपिक की लैंग्वेज एस एल अरोरा बुक से देख सकते हैं।
लेकिन एनसीईआरटीज को पढ़ना ही होगा। आई होप आपको समझ आया होगा कि आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है, आप इन सिक्स मंथ्स में भी कैसे अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। Six months is more than enough to score 90 plus marks in physics. अगर आपने अभी तक physics में कुछ नहीं पढ़ा है तो आप अब से भी physics को अच्छी तरह स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको daily two to three hours physics को देना होगा। Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe my channel. If you find the video useful, then please share the video among your friends also. Thank you.